नमस्कार दोपहर समाचार में आपका स्वागत है मुख्य समाचार गुजरात की एक अदालत में कॉंग्रेस नेटा राहूल गांधी को वर्ष 2019 में मानहानी के आपराधिक मामले में दो साल की सदा सुनाई भारतीय लोकतंत्र पर राहूल गांधी की टिपणी और अन्यमुद्दों को लेकर संसद में लगातार आठवें दिन गतिरोध राज्यसभा के सभापती जगदीब धनकर ने सदन के सुचारू शंचालन के लिए सदन के विभिन्न राजनेतिक दलों के नेताओं के साथ बैठा की सरकार ने कहा कोविड-19 अभी खत्म नहीं हुआ है राज्यों से महामारी की रोक्ताम के लिए सभी आवश्चक प्रबंध करने के निर्देश और खिलों में भोपारल में चल रही ISSS विशुकप निशाने बाजी प्रतियोगिता में भारत ने 10 मीटर एर राइफल मिक्स्ड टीम्स परधा में कांच से पदक जीता बासल में पीवी सिंदू, किदामभी स्रिकांस और एचस प्रणय आज स्विस ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट में अपने दूसरे दौर के मैच फेलेंगे दोपहर समाचार के साथ मैं देवेंद्रू त्रिपाथी गुजरात में सूरत की एक अदालत ने कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी को मोधी सरनेम को लेकर वर्ष 2019 में की गई टिपणी के आपराधिक मानहानी मामले में दोशी करार दिया है कॉंग्रेस नेता ने लोगसभा चुनाव से पहले करनाटक के कोलार में एक जनसभा को संबोधित करते हुए आपत्ती जनक टिपणी की थी अदालत ने उन्हें दोवर्ष की जेल की सजा सुनाई है हलांकि न्याइक मजिस्टेट एच एच वर्मा की अदालत ने राहुल गांधी को जमानत दे दी है और सजा पर 30 दिन की रोक लगाई हुई है ताकि वे इस अवधि में उपरी अदालत में अपील कर सकें इस फैसले के बाद राहुल गांधी की वायनाड संसदिये चुनाव क्षित्र से उनकी संसद सदस्यता भी जा सकती है और वहां उप चुनाव कराना पड़ सकता है फैसला सुनाए जाते समय राहुल गांधी भी अदालत में मौजूद थे भारतिय जनता पार्टी के विधायक पूर्णेश मोदी ने राहुल गांधी की कथित अपमानजनक टिप्पणी के खिलाफ मामला दर्ज कराया था अदालत के फैसले पर प्रतिक्रिया देती हुए केंदरिय विधी मंत्री किरेन रीजीजू ने कहा कि राहुल गांधी जब भी कुछ कहते हैं वो राष्ट्र और अपनी पार्टी के लिए शर्मंदीगी का कारण बन जाते हैं उनके पार्टी भी डूब रहा है और साथ साथ बाकी को भी लुकसन होता है भारतिय लोकतंत्र पर राहुल गांधी की टिपणी और अदानी समुह के मुद्दे पर संसत के दोनों सदनों में आज भी गतिरोध जारी रहा लगातार आठ दिन से दोनों सदनों की कारवाही बाधित हो रही है लोकसभा में आज सवेरे जैसे ही सदन की बैठक शुरू हुई विपक्षी सदस्यों ने अदानी समुह के मुद्दे पर नारे बाजी शुरू कर दी लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला ने सभी सान सदों से सदन चलने की अपील की लोकसभा अध्यक्ष ने सदन को दो पहर दो बज़े तक स्थगित कर दिया सदन की कारेवाही फिर शुरू होने पर हंगामा जारी रहने के कारण लोकसभा को शाम छे बज़े तक के लिए स्थगित कर दिया गया राजी सभा में भी सदन की बैठक शुरू होते ही सभापती जगदी धनकन ने विपक्षी दलों द्वारा लगाए गए सघन के नोटिसों की अनुमती नहीं थी सदन के नेता पियुष गोयल ने कहा कि सभापती के प्रयासों के बावजूद मुख्य विपक्षी दल के साथ कोई सहमती नहीं बन रही है विपक्षी के नेता मलिकारजुन खडगे ने अडानी समुह के मुद्धे पर सहयुक्त संसदिय समिती से जाच कराने की विपक्ष की मांग दोराई हंगामा जारी रहने पर सदन को पहले दो पहर दो बिज़े तक तो फिर दिन भर के लिए स्थगित कर दिया गया इससे पहले राजिसभा के सभापती जगदीव धनखड ने सदन के सुचारू संचालन पर चर्चा के लिए विभिन राजनीतिक दलों के सदन के नेताओं के सास बैठकी सभापती ने सत्तारूढ और विपक्षी पार्टियों की ओर से उठाएगे मुद्दों पर सदन में जारी गतिरोध समाप्त करने का आग रह किया संसद के दोनों सदनों के विपक्षी सदस्यों ने आज संसद भवन परिसर में भी विरोस प्रजशन किया विपक्षी सदस्य अदानी समूह के मामले में संयुक्त संसदिय समिती से जाच कराने की मांग कर रहे थे। एक लिखित उत्तर में पेट्रोलियम और प्राकर्तिक गैस मंत्री हरदीप सिंगपुरी ने आज कहा कि इस योजना के दूसरे चरण का शुभारंब अगस्त 2021 में किया गया था। अभी तक इस योजना के अंतरगत एक करोड़ साथ लाख लाभार्तियों को LPG कनेक्शन दिये लाख ग्रामिट घरों में से लगभग 11 करोड 49 लाख घरों में नल से जलकी आपूर्ति हो रही है। शुभाटेल ने कहा कि जल जीवन मिशन के अंतरगत पिछले साड़े तीन वर्षों में अचिरिक्त 8 करोड 26 लाख ग्रामिट घरों में नल से जलके कनेक्शन दिये गए ह ये समाचार हमारी वेबसाइट newsonair.com slash hindi और हमारे मोबाइल एप newsonair पर भी उपलब्ध हैं। on the 23rd of March 2023, brings an exclusive interview with Mr. Anjan Banik, a recipient of the National Award for Science and Technology Communications for the year 2022. Looking forward to seeing you there! केंद्रिय स्वास्थे मंत्राले ने लोगों को आगाह किया है कि COVID महामारी अभी समाप्त नहीं हुई है। COVID की स्थेती को लेकर नई दिल्ली में मीडिया को संबोधित करते हुए केंद्रिय स्वास्थे सत्यु राजियोश भूशन ने बताया कि प्रती दिन विश्व स्तर पर COVID संक्रमण के औसतन 94,000 मामले सामने आ रहे हैं। लेकिन भारत में संक्रमण के सिर्फ 966 मामले हैं जो विश्व के कुल संक्रमण का सिर्फ एक प्रतिशत है। उन्होंने कहा कि आठ राजियों में सबसे अधिक संक्रमण के मामले सामने आये हैं। इन राजियों को जारी कर दिया गया है। अब हमें कोई भी प्रिकॉशन लेने की आवश्यक्ता नहीं है। तो ये धारना गलत है। केंद्रिय ग्रेह मंत्री अमित शाहा ने आज नई दिल्ली में वैदिक हेरिटेज पोर्टल का उधगाटन किया। इस पोर्टल का उदेश्य शोध करताओं को वैदिक ज्यान परंपराओं को समझने में सहयोग करना और जन साधारन को प्राचीन ग्रंथों की सामान्य जानकारी देना है। पोर्टल से वैदिक विरासत से जुड़ी किसी भी जानकारी को प्राप्त किया जा सकता है। से अधिक मंत्रों के साथ 550 गंतों के अडियो विज्यूल डाकुमेंट का रिकार्डिंग करके सभी दुनिया को उपलब्द करने का कष्ट किया है। केंद्री सलक परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गटकरी आज जार्खन में 13200 करोड रूपय की 31 सलक परियोजनाओ का उदगाटन और शिलान्यास करेंगे। शिगटकरी जमशेदपुर से 3800 करोड रूपय की 10 सलक परियोजनाओ और रांची से 9400 करोड रूपय की 21 सलक परियोजनाओ का उदगाटन और शिलान्यास करेंगे। राज्य इकाई का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, बिहार विधान परिशद में विपक्ष की नेता समराट चौधरी को बिहार राज्य इकाई का नया अध्यक्ष बनाय गया है। आप हमारे ट्विटर हैंडल एट AIR News हिंदी को फॉलो कर सकते हैं। ये आकाशवणी है और खेल कवरों के साथ हैं विशाल शर्मा। भुपाल में ISSF निशानेबाजी विशुकप प्रतियोगीता में आज 10 मीटर एर रैफल मिक्स टीम स्परधा में नर्मदा नितन राजु और द्राक्ष बाला साहिप पाठिल की भार्टी जोडी ने चीन को 16-18 से पराजित कर कांसे पदक अपने नाम किया। प्रतियोगीता में ये भारत का 30 पदक है। के श्रीकांथ ने वैंग हांग यौंग को हराया। उनका अगला मुकाबला है ली चेउक यू से होगा। पणाय ने शी यू क्यूई को हराया। दूसरे दौर में पणाय का सामना क्रिस्टो पोपोव से होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज डॉक्टर रामनोहर लोहिया को उनकी जैनती पर याद किया। ट्वीट संदेश में प्रधानमंत्री ने कहा कि डॉक्टर लोहिया एक प्रखर बुद्धी जीवी और उदस्वी विचारक थे जिनोंने भारत के स्वतंत्रता संग्राम में बड़ी भूमिका निभाई और बाद में एक समर्पित नेता और संसत सदर्सी के रूप में प्रधानमंत्री ने आज शहीद दिवस के अवसर पर महान सुसंत्रता स्यनानी भगत सिंग सुखदेव और राजगुरु को शद्धान जली दी है ट्वीट संदेश में शिमोदी ने कहा कि भगत सिंग सुखदेव और राजगुरु के बलेदान को भारत सदैव याद रख रुवते हिलाल समिते ने कल नई दिल्ली में घोशना की कि बुधवार को देश में कहीं भी चांद नजर नहीं आया इसलिए पहला रोजा कल होगा एक महीना रोजा रखने के बाद इदुल फितर मनाई जाती है मौसम विभाग ने हिमाचल प्रदेश, उत्राखंड, पंजाब, हर्याना, चंडीगर, पश्चिमी उत्रप्रदेश और राजस्थान समेत उत्तर पश्चिम भारत में आज शाम वर्षा और गरज के साथ छीते पढ़ने की भविश्वानी की है विभाग ने कहा है कि कल हिमाचल प्रदेश, उत्राखंड और पंजाब में कहीं कहीं पर भारी वर्षा हो सकती है विभाग ने कहा है कि पुर्वोत्तर भारत में भी दो दिनों तक आंधी और बिजली कड़कने तथा तेज हवाओं के साथ हल्की से मध्यम बारिश जारी रहने की संभाब ना है बंगलादेश में अमेरिकी राजदूद पीटर हास ने कल धाका में सत्तारूर अवामी लिग के नेताओं के साथ अगले आम चुनावों पर चर्चा की अवामी लिग के महासचिव और सलक परिवहन और पुल मंत्री अबैदूल खादर ने पार्टी के अन्य वरिष्ट नेताओं के साथ दोनों देशों के बीच अन्य महत्वपूर्ण मुद्दों के साथ-साथ आगामी चुनावों पर भी चर्चा करने के लिए अमरिकी राज दूत से मुलाकात की धाका में अमेरिकी दूतावस की वोर्ट से जारी एक ट्वीट में कहा गया है कि राजदूत हास ने बांगलादेश में स्वतंत्र और निश्पक्षे चुनावों पर चर्चा की उन्होंने अमरिका और बांगलादेश के व्यापारिक संबंध और सुर परियावरन वन और जलवायू परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र पटेल को आज अलग-अलग पत्रों में शुप्रधान ने कहा कि पिछले एक दशक के दोरान ओडिशा में 784 हाथियों की मौत हुई है शुप्रधान ने हाथियों की मौत पर गहरी चिंता प्रकट की और अं प्रकट ने कॉंग्रिस नेता राहूल गांधी को वर्ष 2019 में मानहानी के आपराधिक मामले में 2 साल की सदा सुनाई भारतिय लोक्तंतर पर राहूल गांधी की टिपणी और अन्यमुद्दों को लेकर संसद में लगातार आठमें दिन गतिरोध राज्यसभा के सभापती ज अब ही आवश्यक प्रबंधन करने के निर्देश और खिलो में बोपाल में चल रही आई-एस-एस-फ विश्वकप निशानेबाजी प्रतियोगिता में भारत ने 10 मीटर एयर राइफल मिक्स्ड टीम्स परधा में कांसे पदक जीता, बासल में पीवी सिंदू, किताब इस ओपन बैडमिंटन टोर्नामेंट में अपने दूसरे दौर के मैच खेलेंगे, इसके साथ ही दो पहर समाचार का ये अंकतमात हुआ, नमस्कार